Hello everyone, welcome to IFAS। आज हम एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं, क्योंकि आपके जो exam है बहुत ज़्यादा नज़दीक है एंड कुछ ही दिनों में आपके exam स्टार्ट होने वाले हैं, आपके UGC NET exam। And अगर आप लोग आपके exam को क्रैक करना चाहते हो, आपके exam को क्लियर करना चाहते हो, that may be your assistant professor only या फिर both assistant professor and your JRF, तो आपको exam में कुछ प्रिकॉशंस लेना है, कुछ स्टेप्स ऐसे हैं या फिर कुछ ऐसा मिस्टेक्स जो स्टूडेंट जनरली करते हैं जिसकी वजह से आप उनके जो exam है वो क्लियर नहीं हो पाता। एंड देखो, हमेशा ये याद रखो कि exam क्लियर होने के पीछे बहुत सारे फैक्टर्स डिपेंड करता है। ऐसा नहीं कि जस्ट आपने पूरे कवर सिलेबस को कवर अप कर दिया एंड आप exam में बैठने चले गए एंड आपका exam क्लियर हो जाएगा, ऐसा कुछ है नहीं। बहुत सारे फैक्टर्स डिपेंड करते हैं कि आपने कितना पढ़ा है, आपने जो पढ़ा है उस बेसिस पे जो क्वेश्चन को आपने कितना सॉल्व किया है, आपको पेपर पैटर्न पता है कि नहीं, क्वेश्चन पैटर्न पता है कि नहीं, आप मिनिमम टाइम के अंदर उसको सॉल्व कर पाए कि नहीं। उसके साथ साथ बहुत सारे बिहेवियरल, बिहेवियरल मेथड भी आपका वहां पे फैक्टर अफेक्ट करते हैं। That means जैसे आप स्ट्रेस को कैसे वहां पे हैंडल कर रहे हो, बहुत सारी चीज है। एंड आपके exam में जो आपको क्वेश्चंस मिला है उसके साथ उस तीन घंटे में आप कैसे डील कर रहे हो, तो ऐसे बहुत सारी चीज है। तो जैसे देखो, आपके जो टॉपिक का नॉलेज हो गया वो तो आपके ऊपर है, वो तो आप ही पढ़ोगे, उसमें तुम्हें कुछ बोल नहीं सकता। लेकिन उसको छोड़ के जो जैसे मैंने बोला एनवायरनमेंट या फिर आपके जो बिहेवियरल टेक्निक्स जो है या फिर आप कैसे क्वेश्चन का डील कर रहे हो, ये अगर, ये भी अगर आपने थोड़ा सही से किया ना तो फिर आपका exam क्लियर होने का जो प्रोबेबिलिटी है बहुत ज़्यादा बढ़ता है। एंड अगर आपने इसके साथ भी सही से बर्ताव नहीं किया या फिर इसको भी सही से मैनेज नहीं किया तो फिर आपको कितना कुछ नहीं आता हो बट फिर भी आपके exam क्लियर होने का प्रोबेबिलिटी कम हो सकता है। तो कुछ मिस्टेक्स हैं जो ज़्यादा, ज़्यादातर स्टूडेंट्स डेफिनेटली करते हैं एंड आप अगर चाहते हो कि आपका exam क्लियर हो तो आपको वो नहीं करना है। तो इसलिए वीडियो को एंड तक डेफिनेटली देखो, बहुत सारे इंपॉर्टेंट टिप्स हैं जो, जो मैं आपको डेफिनेटली बताऊंगा। तो चलते हैं वन बाय वन। सबसे पहला टिप क्या है कि जैसे देखो, you guys already know कि हमारा जो पेपर है, हमारा जो पेपर है दो पेपर उसमें, यानी कि PAPER 1 भी है, PAPER 1 भी उसमें है, उसमें PAPER 2 भी है। तो PAPER 1 का इंपॉर्टेंस जितना है PAPER 2 का इंपॉर्टेंस भी उतना है। दोनों पेपर को आप इक्वल इंपॉर्टेंस दो। PAPER 1 को सॉल्व करने के लिए आपके पास एक घंटा है या फिर मान लो 60 मिनट है, तो PAPER 2 को सॉल्व करने के लिए आपके पास 120 मिनट है। एंड यहाँ पे क्वेश्चन भी आपके पास 100 है, यहाँ पे क्वेश्चन आपके पास 50 है। तो देखो, आपको देखना है कि मान लो फॉर एग्जांपल अगर PAPER 1 के बारे में बात करते हैं, देखो ऐसा कुछ है नहीं कि आप PAPER 1 पहले करोगे PAPER 2 पहले करोगे, क्योंकि अभी जो सिस्टम है exam की, दोनों के दोनों पेपर आपको स्टार्टिंग में मिलता है, PAPER 1 भी मिलता है, PAPER 2 भी मिलता है। तो अगर आप चाहते हो कि PAPER 1 पहले करो, कर सकते हो। अगर आपको चाहिए कि नहीं सर मैं PAPER 2 में अच्छा हूं, मैं PAPER 2 पहले करूंगा, तो ठीक है आप PAPER 2 भी कर सकते हो, दैट्स अप टू you. लेकिन जो पेपर कर रहे हो ना उसके लिए जितना टाइम देना चाहिए आपको उतना ही देना है। मान लो फॉर एग्जाम्पल PAPER 1 में 50 क्वेश्चन है, उसके लिए 60 मिनट है एवरेज।
अकॉर्डिंग टू द रूल. तो ऐसा तो कुछ है नहीं, आप चाहे तो PAPER 1 में ज़्यादा टाइम दे सकते हो, पेपर 2 में कम टाइम दे सकते हो, लेकिन पहले आपको ऐसा सोचना नहीं है। अगर ऐसा सोचोगे ना क्या होगा कि ठीक है आप बोलोगे पेपर 2 मैं कर लूंगा, या फिर मान लो PAPER 1 आपने किया, सॉरी पेपर 2 आपने पहले किया एंड PAPER 1 बाद में है, आप बोलोगे 50 क्वेश्चन है वो तो मैं 25 मिनट में या फिर 30 मिनट में कर लूंगा, ये आपको लगता है। लेकिन जब आप exam में एक्चुअल में बैठते हो ना तो वहां पे टाइम कम होता है। आप देखोगे जब PAPER 1 का आप सॉल्व करोगे 50 क्वेश्चन के लिए आपको 60 मिनट भी अगर आपने सही से नहीं किया ना, 60 मिनट भी आपको सफिशिएंट नहीं होगा, आपका और 10-15 मिनट जा सकता है। आप बोलोगे ठीक है मैं, अ, 4-5 क्वेश्चन बच गया है, मैं और दस दस पंद्रह मिनट यहाँ पे दे सकता हूँ। तो ऐसा नहीं सोचना है। देखो मैं सिंपल बोल रहा हूँ ऐसे कि फॉर एग्जाम्पल आपको PAPER 1 में 50 क्वेश्चन है तो उसको आप 60 मिनट ही टारगेट रखो। 60 मिनट के अंदर मान लो आपने 45 क्वेश्चन किया, 5 क्वेश्चन आपका नहीं हुआ, एक काम करो, ठीक है, अगर 5 क्वेश्चन है आप 5 मिनट 7 मिनट दे सकते हो एक्स्ट्रा, थोड़ा बहुत मैनेजेबल है। लेकिन मान लो आपने 50 मिनट के अंदर से, आप मान लो 60 मिनट के अंदर आपने 30 ही क्वेश्चन किया और 20 क्वेश्चन बच गया है, तो उसमें आपका डेफिनेटली और आधा घंटा या फिर और ज्यादा जा सकता है। एंड आपको ये गलती नहीं करना है। 60 मिनट मतलब 60 मिनट, 60 मिनट खत्म होने के बाद आपको पेपर 2 में स्विच करना है। Same for the vice versa also, अगर मान लो आपने पेपर 2 पहले कर रहे हो एंड मान लो वहां पे 2 घंटा चला गया है एंड आपका सारे सारे क्वेश्चन आपने कवर अप नहीं किया है, तो आपको वहां से छोड़ के PAPER 1 पे आना है, उसको फिर से 60 मिनट देना है। अगर आप 60 मिनट के अंदर PAPER 1 खत्म कर दिए, मतलब उससे पहले, तो बाकी टाइम आप उसमें दे सकते हो, क्योंकि आपको खुद पता नहीं है कि PAPER 1 में कैसा क्वेश्चन आया है। मे भी हो सकता है PAPER 1 में इजी क्वेश्चन आया है, आपने टाइम नहीं मिला आपको, उसकी वजह से आपने PAPER 1 अटेम्प्ट नहीं कर पाया, हो सकता है, या फिर हो सकता है कि पेपर 2 में भी अच्छा क्वेश्चन आया होगा। तो इसीलिए दोनों पेपर को पहले आप इक्वल इक्वल टाइम, टाइम दो, इक्वल इंपॉर्टेंस दो। PAPER 1 को 60 मिनट, पेपर 2 को 120 मिनट। उसके बाद अगर आपके मान लो PAPER 1 में आप टाइम बचा रहे हो, अगर आपने उतना अच्छा पढ़ा है या फिर क्वेश्चन आसान आया है, अपना आपका सॉल्व हो गया पहले 60 मिनट से पहले, तो वो टाइम आप इसमें ऐड कर दो। अगर यहाँ पे पहले सॉल्व होगा तो वो टाइम इसमें आप ऐड कर सकते हो, लेकिन इसमें आप ले नहीं सकते। थोड़ा सा अगर आप ऐसे करोगे ना तो फिर इसके लिए टाइम कम पड़ जाएगा, 100 क्वेश्चन आप विजिट नहीं कर पाओगे, टाइम खत्म हो जाएगा, exam खत्म हो जाएगा, आप फिर मुंह लटका के बाहर आओगे, ठीक है। तो ये एक पहला मिस्टेक है जो बहुत सारे स्टूडेंट्स करते हैं, क्योंकि दोनों के दोनों पेपर आपको मिलता है, यहाँ पे कोई टाइम कंस्ट्रेंट किसी के ऊपर है नहीं, तो आपको ये मिस्टेक नहीं करना है, ठीक है। ये एक बात है आपको ध्यान रखना है। हाँ, पाँच, पाँच सात मिनट आप एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है, 60 मिनट हो गया है, मेरा 2-3 क्वेश्चन बचा है, 5 मिनट 7 मिनट लगेगा, तो वहां पे आप ठीक है इसको कंप्लीट कर दो, उसके पास जाओ, दैट्स मैनेजेबल। लेकिन मान लो आधा घंटा और चाहिए, वो फिर आपको यहां से नहीं लेना है। ये आपके पास पहला चीज था। दूसरा हम चलते हैं आगे, नेक्स्ट वन क्या है, आपको क्वेश्चन स्कैन करने का या फिर क्वेश्चन को रीड करने का तरीका। देखो यहाँ पे स्टूडेंट्स करते क्या है कि वो एक सीक्वेंस वाइज चलते हैं, ठीक है, सीक्वेंस चलो मना नहीं है, लेकिन मान लो क्वेश्चन नंबर 1 इजी क्वेश्चन आया है, उन्होंने उस क्वेश्चन को सॉल्व किया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 ये भी आसान है या फिर उनको आता है, क्वेश्चन नंबर 2 उन्होंने सॉल्व किया। Question number 3 is this is a difficult question जो उनसे नहीं हो रहा है, डेफिनेटली इसमें टाइम लगेगा, लेंथी क्वेश्चन है या फिर क्वेश्चन ऐसा है जो उनको समझ में नहीं आ रहा है, ऐसा कुछ भी हो सकता है।
तो वो कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं कि वो क्वेश्चन नंबर थ्री में लगे पड़े होते हैं कि ठीक है मैं थ्री तो करूंगा तब जाके मैं फोर के पास जाऊंगा। ये गलती आपको नहीं करना है, क्योंकि देखो exam में अगर आप ऐसे करोगे आपका टाइम सिर्फ और सिर्फ बर्बाद होगा। क्योंकि अगर मान लो क्वेश्चन नंबर थ्री आपको नहीं आता है या फिर आपको मान लो याद है लेकिन एग्जैक्टली नहीं याद आ रहा है, तो that means वो क्वेश्चन कितना भी टाइम लगा आपको खुद पता नहीं है एंड उसके बाद वो क्वेश्चन का सही आंसर आएगा भी नहीं वो भी पता नहीं है। तो उस केस में आपको पहली बार जब क्वेश्चन देखते हो ना, पहली बार ऐसा आपको नहीं करना है। हमेशा देखो मैं तो क्वेश्चन को दो बार तीन बार पढ़ने की सजेस्ट करता हूं, मतलब क्वेश्चन पूरा पूरा क्वेश्चन को स्कैन करने का दो तीन बार आपको करना है, एटलीस्ट तो दो बार आपको करना है। पहली बार में क्या करोगे, आप सिर्फ आगे चलते जाओ। मान लो क्वेश्चन नंबर वन आपने देखा ठीक है ये क्वेश्चन मुझे आता है, मैं फटाक से कर सकता हूं। मैं भी कुछ क्वेश्चन होता है जो दस सेकंड के अंदर आंसर आएगा, कुछ क्वेश्चन होता है जो एक मिनट के अंदर आंसर आएगा। लेकिन अगर आप ये क्वेश्चन देखने के बाद श्योर हो कि ये मैं कर सकता हूं एंड सही आंसर आएगा, फिर कर सकती हूं, तो फिर उस क्वेश्चन का अटेम्प्ट करो, आगे चलो। दो नंबर क्वेश्चन आता है करो, आगे चलो। तीन नहीं आता है सिंपली स्किप कर दो, सिंपली वहां पे स्किप कर दो, क्वेश्चन नंबर फोर के पास जाओ, ठीक है। फोर आता है फोर करो, फाइव पे आप आगे, मान लो फाइव आपको नहीं आता है, स्किप करो, आगे जाओ। देखो अगर आप स्टार्टिंग में ही क्वेश्चन नंबर थ्री में अटके रहोगे या फिर क्वेश्चन नंबर फाइव में अटके रहोगे एंड वहां पे नहीं हो रहा है, उसकी वजह से आप थोड़ा सा वहां पे ज्यादा स्ट्रेस लोगे कि कैसे होगा कैसे होगा, याद करने की कोशिश करोगे, ये गलती आपको नहीं करना है। उसकी वजह से क्या होगा कि पहली बात तो यह है आपका टाइम एक वेस्ट होगा, ठीक है, एंड आपके जो मेंटल स्टेट है वो भी थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएगा कि ठीक है ये क्वेश्चन मुझे नहीं आता है, आ, दो क्वेश्चन मुझे मिला है, ये दो क्वेश्चन मुझे नहीं आता है, मेरा exam क्लियर नहीं होगा, ठीक है, आगे मैं भी और डिफिकल्ट क्वेश्चन आ सकता है। तो दिमाग में बहुत सारे थॉट्स आते हैं, ये आपको नहीं करना है। सबसे जो सेफेस्ट मेथड है एंड जो सबसे प्रिफरेबल है यही, जैसे मैंने बोला कि आप चलते जाओ। मान लो पचास क्वेश्चन है, पचास में से आपको बीस क्वेश्चन आओ, तीस क्वेश्चन नहीं आए एंड आएगा भी नहीं, मैं लिख के ले लो, मतलब ऐसे देखोगे ना, देखोगे तो बीस क्वेश्चन भी आए तो बहुत अच्छा है, तो वो बीस क्वेश्चन पहले करो। आप देखोगे विद इन फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स या फिर मैक्सिमम थर्टी मिनट के अंदर, थर्टी मिनट भी बहुत मैं ज्यादा बोल रहा हूं, अगर आप ऐसे स्किप करते करते जाओगे ना, मान लो बीस क्वेश्चन है, मान लो बीस मिनट भी ले लो, बीस मिनट भी बहुत ज्यादा है, बाकी वो तो आपने देखा भी नहीं, क्वेश्चन देखा नहीं आ रहा है छोड़ दो, ठीक है। ऐसे में आपके बीस मिनट के पास जाएगा, बीस पंद्रह बीस मिनट मैक्सिमम ऐसे क्वेश्चन, एंड आप जीरो से लेकर के सॉरी वन से लेकर के जो फिफ्टी नंबर क्वेश्चन आपको मान लो PAPER 1 में दिया गया है ना, आप सबको एक बार विजिट कर लोगे। आप क्या करोगे, सब सारे के सारे क्वेश्चन को एक बार विजिट कर लोगे। इससे कम भी टाइम लगेगा क्योंकि देखो उसमें रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन भी होता है, उसमें आपके पास जो आपके डी आई का भी क्वेश्चन होते हैं, तो उसमें तो आप उसको देखते ही स्किप करोगे अगर आपको नहीं आ रहा है तो पहली बार में, क्योंकि वो थोड़ा टाइम टेकिंग होता है। पहले स्कैन में आप वही क्वेश्चन का अटेम्प्ट करो जो आपको देखते ही आंसर आ रहा है, विद इन थर्टी सेकंड आप उसको आंसर कर सकते हो। या फिर मान लो एक ऐसा क्वेश्चन है, ठीक है, जो ज्यादा टाइम लग सकता है, लेकिन आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो कि मैं ये क्वेश्चन का आंसर कर सकता हूं, आपने ऐसा किया है पहले, तो उसमें क्या होगा कि पंद्रह बीस मिनट के अंदर आपके सामने या फिर आंखों के सामने पचास के पचास क्वेश्चन चला गया होगा, तो आपके ब्रेन में एक मैप बन गया होगा, ठीक है बीस क्वेश्चन मैंने कर दिया है, बाकी बचा तीस क्वेश्चन, तो इसको सॉल्व करने के लिए मेरे पास मान लो चालीस मिनट है या फिर पैंतालीस मिनट है, जो भी है, तो फिर आपके दिमाग में जब एक मैप बन गया होगा तो आप सेकेंड स्कैन में उस क्वेश्चन को ऐसा आपने डेफिनेटली फेस करोगे कि देखो कोई क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थ्री है, आपने उसको पहली बार देखा था, आपको डिफिकल्ट लग रहा था, जब कुछ समय बाद फिर से दोबारा से उस क्वेश्चन को आप दोबारा से रीड करोगे ना, वो क्वेश्चन में आपको धीरे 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 समझ में आएगा, ठीक है ये क्वेश्चन है, ऐसा कर सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं, ये होता है। लेकिन अगर पहली बार उसी में लगे पड़े रहोगे तो टाइम बर्बाद होगा, क्वेश्चन का आंसर भी नहीं आ सकता है, जो कि आपको नहीं करना है। ये एक दूसरा मिस्टेक है, आपको ये बिल्कुल भी नहीं करना है। जितने सारे भी क्वेश्चन है, जैसे, जैसे मैंने बोला, ये सेम आपके PAPER1 में भी, सेम आपके पेपर टू में भी, दोनों के बारे में बात कर रहा हूँ, PAPER1 हो पेपर टू हो, कोई भी पेपर हो, आप सब में यही चीज़ अप्लाई करो। यानी कि पहले स्कैन में कोई भी डिफिकल्ट क्वेश्चन जो आपको नहीं आ रहा है उसके ऊपर ज़्यादा स्ट्रेस मत डालो, जो आ रहा है उसको करो, आगे चलो, चाहे दस क्वेश्चन करो, बीस क्वेश्चन करो, लेकिन एक बार आपके दिमाग में पूरे का पूरा क्वेश्चन का एक विजिट होना चाहिए कि ठीक है ये क्वेश्चन आया है, यहाँ यहाँ से क्वेश्चन आया है, एग्जैक्टली नहीं रहेगा लेकिन एक ओवरऑल आइडिया आ जाएगा आपके दिमाग में, ठीक है इस, इस टाइप के क्वेश्चन आए हैं, मैं दो, दूसरा बार देखता हूँ। तो सेम को आपको दूसरी बार रिपीट करा है, जो जो क्वेश्चन आपने किया है वो तो ठीक है, जो आपने नहीं किया है फिर वो आपके रेड रेड होगा, तो फिर आपको या या करना है, मतलब वो क्वेश्चन को फिर से देखना है। देखोगे सेकंड बार जब आप स्कैन करोगे आपके और फिफ्टी परसेंट के आसपास क्वेश्चन वहां पे सॉल्व हो जाएंगे। फिर थर्ड टाइम जो है तो जो आपको मान लो बिल्कुल भी नहीं आता वो तो आपको तुक्का लगाना है, तो लास्ट में हम बात करेंगे। एंड दूसरा चीज ये है, जब आप ये करोगे ना, आपको क्या करना है, सारे के सारे options, use all options, option मतलब क्वेश्चन का ऑप्शन नहीं, जो आपको exam में दिया गया है, या फिर ऑल ऑप्शंस बोल सकते हो, या फिर जो भी आपको फैसिलिटीज वहां पे दिया गया है, ये फैसिलिटीज भी लिख सकते हो, जो भी आपको फैसिलिटीज दिया गया है वो सबको यूज करो। क्या क्या फैसिलिटी है, जैसे मान लो आपने देखा होगा आपके पास यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है, ठीक है, यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चन का एक सेक्शन रहता है, one two three four five six up to मान लो फिफ्टी फिफ्टी तक रहता है। नीचे आपके पास कुछ इंस्ट्रक्शन भी रहता है, मान लो यहाँ पे मार्क फॉर रिव्यू, ठीक है, सेव एंड नेक्स्ट, या फिर नॉट आंसर्ड, इसमें कुछ आपको इंस्ट्रक्शन रहता है। एंड यहाँ पे आपके पास ऑप्शन भी रहता है कि सेव एंड नेक्स्ट करो या फिर मार्क फॉर रिव्यू करो। तो आपको सारे के सारे ऑप्शंस को यूज करना है। अगर आप उसको नहीं करोगे आपका टाइम बर्बाद होगा। कैसे, मान लो जैसे मैंने बोला कि आपको क्वेश्चन नंबर थ्री नहीं आ रहा था, लेकिन आपको उस टाइम में लग रहा था कि मुझे एग्जैक्टली नहीं आता है, लेकिन थोड़ा थोड़ा कॉन्सेप्ट याद है, थोड़ा सा देखना पड़ेगा, तो मैं उसको दूसरी बार कर सकता हूं। तो वो क्वेश्चन को आप क्या करोगे, सिंपली मार्क फॉर रिव्यू करो। मार्क फॉर रिव्यू करोगे तो क्या है, क्योंकि देखो पचास क्वेश्चन है या फिर मान लो सौ क्वेश्चन है, तो जब आप सौ क्वेश्चन विजिट करोगे सेकंड टाइम जब आओगे ना आपको याद नहीं रहेगा। अगर आपने इसको यूज नहीं किया तो आपको याद नहीं रहेगा कि वो क्वेश्चन कहाँ पे था, क्वेश्चन का नंबर क्या था, क्या वो पंद्रह नंबर क्वेश्चन था, क्या वो थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन था। तो फिर आप ढूंढोगे, उसमें फिर से आपका टाइम बर्बाद होगा, ये आपको नहीं करना है। इस चीज को टैकल करने के लिए आपको ऑलरेडी वहां पे ऑप्शंस प्रोवाइड किया गया है, आप वहां पे मार्क फॉर रिव्यू करो। देखो उस क्वेश्चन का जो कलर होगा, मान लो येलो हो जाएगा या फिर पिंक हो जाएगा, वहां पे जो exam के जो सॉफ्टवेयर होते हैं उसमें जो गिवन रहता है आपको उसको यूज करना है, ताकि मान लो आपके पास ऐसा पंद्रह क्वेश्चन है जो आपको याद तो है लेकिन एग्जैक्टली याद नहीं, थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो मान लो उसको आपने मार्क फॉर रिव्यू कर लिया।
उसमें होगा क्या, जब आप सेकंड बार आओगे तो एग्जैक्टली आप ये नेविगेशन पैनल को यूज करके आप एग्जैक्टली उस क्वेश्चन के पास पहुँच सकते हो, क्योंकि देखो exam में time is so much important, उसको आपको बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है। इधर उधर देख के ये क्वेश्चन क्वेश्चन मतलब जो किया है फिर उसको नेक्स्ट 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 करके तो क्लिक करने के लिए भी टाइम लगता है, वो पाँच सेकंड दस सेकंड बहुत इंपॉर्टेंट होता है। पाँच सेकंड में एक क्वेश्चन का आंसर भी किया जा सकता है, आपको दो मार्क वहाँ से मिल सकता है। तो वहाँ पर आपको टाइम बिल्कुल बर्बाद नहीं करना है। जो भी आपके पास ऑप्शन मिला है यूज करने के लिए, मार्क फॉर रिव्यू करने के लिए, सेव एंड नेक्स्ट करने के लिए, या फिर आंसर करके मार्क फॉर रिव्यू करने के लिए, क्योंकि दो होता है, answer and mark for review या फिर without answer mark for review, जो भी आपको दिया गया सब आप यूज करो, क्योंकि उसको यूज करोगे तो डेफिनेटली आपके exam में टाइम तो डेफिनेटली सेव होगा ही होगा, एंड जैसे मैंने बोला क्वेश्चन नेविगेशन में भी आपको ईजी रहेगा। ठीक है, ये आपके पास एक दूसरा मतलब एक मिस्टेक भी होता है, कुछ स्टूडेंट्स इसको यूज नहीं करते हैं, ऐसे ही चलते हैं, क्वेश्चन नंबर क्या तो ढूंढते रहते हैं, ये आपको नहीं करना है, ये एक चीज़ है, आपको इसको भी याद रखना है। चलते हैं आगे, नेक्स्ट वन। नेक्स्ट क्या है आपके पास, देखो आपको और एक बात ध्यान देना है, सॉरी आपको और एक बात ध्यान देना है कि यहाँ पे जितने सारे भी हमारे पास क्वेश्चन है, जितने सारे भी क्वेश्चन है, सबका जो मार्क है वो सेम है, सारे के सारे क्वेश्चन का मार्क जो है आपके पास सेम है। दैट मीन्स क्या, चाहे वो एक छोटा सा क्वेश्चन हो जो आपने 10 सेकंड के अंदर आंसर किया, चाहे वो कोई बड़ा सा क्वेश्चन हो जिसको सॉल्व करने के लिए आपको 5 मिनट भी लग सकता है, हो सकता है जिनका मैथमेटिकल पेपर होता है, जिनका थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन आते हैं, लाइक कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट हो गए या फिर कोई और सब्जेक्ट के हैं, हो सकता है किसी का थ्योरेटिकल भी आता है, तो सारे के सारे क्वेश्चन का सेम ही वैल्यू है। अगर आपने कोई क्वेश्चन में 2 सेकंड या फिर मान लो 5 सेकंड आपने उसमें दिया तो वो भी आपको वही 2 मार्क देगा। अगर आपको कोई क्वेश्चन में मान लो 10 मिनट लग रहा है, फिर मान लो 5 मिनट लग रहा है, वो भी आपको वही 2 मार्क देगा। इसका मीनिंग नहीं है कि मतलब अगर आपने वहाँ पे 5 मिनट डिवोट किया तो आपको 10 मार्क दे देंगे, नहीं, आपने 5 मिनट किया 10 मिनट किया फिर भी आपको 2 ही मार्क मिलेगा। तो इसीलिए सारे के सारे क्वेश्चन को सिमिलर इंपॉर्टेंस दो, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि ये क्वेश्चन है ये मुझे आता है मैं कर लूंगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा, उसके लिए आप टाइम बर्बाद कर रहे हो, ये आपको नहीं करना है पहली बार में। तो इसीलिए देखो होता क्या है कि बहुत सारे स्टूडेंट का क्वेश्चन बच जाता है एंड में, वो उसको अटेम्प्ट नहीं कर पाते हैं क्योंकि उन्होंने ऐसा स्ट्रिक्ट मेथड को फॉलो नहीं किया है। वो सीक्वेंस वाइज आते हैं, ठीक है, ये क्वेश्चन है ये आता है कर लिया, दूसरा क्वेश्चन नहीं आता है उसको उसमें लगे पड़े रहते हैं, तीसरा क्वेश्चन बहुत लेंदी है उसमें 5 मिनट चला जाएगा उसमें लगे पड़े रहते हैं, एंड ऐसे होते होते उनका टाइम सब वेस्ट हो जाता है, एंड एट द एंड उनको क्वेश्चन विजिट करने के भी चांस नहीं मिलता है। एंड ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हमें बताए भी हैं कि सर हमारा हमें टाइम नहीं हो, हमने लास्ट 10 क्वेश्चन देख नहीं पाए। तो हो सकता है वो 10 क्वेश्चन आसान हो जो आपको आता है, लेकिन आपने उसको देखा भी नहीं, आपके पास टाइम नहीं है उसको देखने के लिए। तो इसीलिए हमेशा से बोला, बोला था आपको स्कैन करना है पहली बार में, जो आता है नहीं आता है आगे आगे चलते जाओ, तो एटलीस्ट आपके दिमाग में सारे के सारे क्वेश्चन होगा। एंड दूसरी बार में जो आपको आता है नहीं आता है आपके दिमाग में एक मैप बन गया होगा, फिर आप उसके पास जाके उसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है।
ये एक बात है। So I hope it's clear to everyone. And last one, last one मैं आपको सबको बताऊंगा, ये तो कुछ चीज़ था, जैसे मानो अगर थोड़ा सा इसको मैं समराइज करता हूँ क्या क्या था। जैसे सबसे पहले आपको PAPER 1 एंड PAPER 2 जो है यहाँ पे टाइम इक्वली देना है। PAPER 1 को इक्वली मतलब 50-50 नहीं, PAPER 1 को 60 मिनट एंड PAPER 2 को आपके पास 120 मिनट है, उसको पहले उतना ही देना है। अगर कहीं से आपका टाइम बच रहा है तो आप दूसरे में दे सकते हो, लेकिन ज़्यादा ओवर मतलब, अ, टाइम कहीं से लेके इसमें इंक्लूड करने की जरूरत नहीं है। ये एक चीज़ है। दूसरा आपको क्या करना है, पेपर को स्कैन करना है वन बाय वन, जो क्वेश्चन आता है उसको करो, जो क्वेश्चन नहीं आता है उसको छोड़ दो, ठीक है, क्योंकि फिर वहां पे आप टाइम वेस्ट करोगे तो फिर आपको ही प्रॉब्लम होगा। आप जैसे मैंने बोला आप लास्ट में क्वेश्चन को विजिट ही नहीं कर पाओगे। नेक्स्ट वन क्या है, जो भी ऑप्शन दिया गया है यूज ऑल ऑप्शंस, सारे के सारे ऑप्शंस का आपको यूज करना है। लास्ट में सारे के सारे क्वेश्चन का मार्क वही 2 मार्क है, तो अगर कोई बड़ा क्वेश्चन है जिसमें ज़्यादा टाइम लगेगा उसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट करके बाकी क्वेश्चन को बलि देने की जरूरत नहीं है। पहले उन क्वेश्चन को करो जिनमें कम टाइम लगेगा। जो बड़े बड़े क्वेश्चन है मान लो जिसमें 5 मिनट लगे, आपको पता है उसको सॉल्व करने के लिए 5 मिनट लग ही जाएगा, बड़ा क्वेश्चन होता है, बहुत सारे, अ, सब्जेक्ट में से आते हैं क्वेश्चन, तो उनको एंड में रखो। अगर टाइम बचा आपके पास PAPER 1 एंड PAPER 2 को खत्म करने के बाद फिर आप उस क्वेश्चन के पास जा सकते हो, क्योंकि अगर आप उसको पहले करोगे तो डेफिनेटली वो 5 मिनट की जगह आप में भी और 5 क्वेश्चन कर सकते थे जिसमें मान लो एक एक मिनट लगता, तो यहाँ पे आपने 5 मिनट इसमें डिवोट किया, आपको मिला कितना 2 मार्क, इसमें आपको मिलता 10 मार्क। तो आपको क्या चाहिए, अगर आपको 2 मार्क चाहिए तो फिर 2 मार्क वाला करो, 5 मिनट उसमें डिवोट करो। अगर आपको 10 मार्क चाहिए तो फिर वैसे छोटे छोटे क्वेश्चन 5 करो, ठीक है, दैट्स अप टू यू। ये एक चीज़ है। एंड लास्ट वन, ऐसा आपको सोचना पड़ेगा कि देखो आप कितना भी पढ़ लो, कितना भी प्रिपेयर कर लो, exam में आपको सारे के सारे क्वेश्चन के आंसर नहीं आएंगे। आप कोई भी कट ऑफ ले लो, जो भी टॉपर स्टूडेंट भी होते हैं ना, जो जिनका JRF भी क्लियर होता है, जिनका 100 परसेंटाइल मार्क भी रहता है, उनका मैक्स टू मैक्स वही 65%, 66% इतने जाता है। दैट मीन्स उनको भी और बाकी 35%, 40% क्वेश्चन का आंसर नहीं आता है इतना पढ़ने के बाद भी। तो ये आपको देखना है। तो आप जितना भी पढ़ लो, हमेशा आपको न्यू न्यू क्वेश्चन वहाँ पे देखने को मिलेगा। आपको लगेगा कि ये क्वेश्चन हमने नहीं पढ़ा, ये कॉन्सेप्ट में नहीं पढ़ा है, वो क्वेश्चन आएगा। कॉम्पिटेटिव exam है, ऑल ओवर इंडिया इस exam को कंडक्ट किया जाता है, ये आएगा। तो आपको कोई क्वेश्चन को देख के घबराना नहीं है। पूरा का पूरा स्टार्टिंग से एंडिंग तक खुद के जो स्ट्रेस लेवल है, खुद के जो मेंटल स्टेट है, उसको बैलेंस करके रखना है। हाँ, एंड हाँ, और एक बात हमको बताना भूल गया, कुछ स्टूडेंट होते हैं जो लास्ट मोमेंट में प्रिपेयर करने की कोशिश करते हैं। यानी कि मान लो आपके exam 9 बजे है या फिर मान लो आपके exam 2 बजे है, वो सुबह उठ के देखोगे रास्ते में जा रहे होंगे, ऑटो में जा रहे होंगे या फिर बाइक में जा रहे होंगे, कार में जा रहे होंगे, वो पीछे बैठ के पढ़ाई करते रहते हैं। आपने 6 महीने में पढ़ाई नहीं कर पाया, उसको आप 2 घंटे में पढ़, पढ़ लोगे, ऐसा आपको याद रह जाएगा। ये गलती तो बिल्कुल नहीं करना है। उससे होगा क्या, आपको सिर्फ लगेगा ठीक है मैंने ओवरलुक कर दिया है, ये चीज़ मान लो मुझे याद नहीं था, याद आ गया, लेकिन उसकी वजह से ना आपके दिमाग में स्ट्रेस और ज़्यादा बढ़ेगा एंड उसके हिसाब से आपके मेंटल इनबैलेंस हो सकता है, exam में में भी आप अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाओगे।
हो सकता है ना, क्योंकि लास्ट में देखोगे ठीक है यार ये तो मैंने नहीं पढ़ा, ये मैं भी आ सकता है exam में, ये भी नहीं पढ़ा, तो वहाँ पे एक ऐसा आपके मेंटल स्टेट बिगड़ जाता है, तो आपको नहीं करना है। मैं तो बिल्कुल ही सजेस्ट नहीं करता हूँ कोई भी स्टूडेंट को, जितना आपने पढ़ाई उतना है। exam के दिन, जिस दिन आपका exam है उस दिन पूरा बुक वुक सब छोड़ दो, कोई पढ़ने की जरूरत नहीं है। ऐसा कोई लास्ट मोमेंट में या फिर एक घंटे exam एक घंटे के बाद है आप बाहर बैठ के वहाँ पे पढ़ रहे हो, ऐसा पढ़ के आप कुछ नहीं कर लोगे, कुछ कर नहीं पाओगे। जितना पढ़ा है उतना अच्छा है। उसको अगर आप आपके मेंटल स्टेट को अगर आप जितना पीस करोगे ना, मेडिटेट थोड़ा सा करो, जितना चुपचाप बैठोगे, ज़्यादा बातचीत नहीं करोगे, चुपचाप बैठोगे, उतना आप exam में आपका परफॉर्मेंस अच्छा होगा। एंड मैं बार बार बोल रहा हूँ, exam के स्टार्टिंग से लेकर के एंडिंग तक आपको जो मेंटल स्टेट है उसको अगर आपने सही रखा तो फिर आप सारे के सारे क्वेश्चन को सही से प्रॉपरली आंसर कर पाओगे। एंड ये तो बहुत मुश्किल है, ये बहुत बार मतलब स्टार्टिंग में होता है कि आपने कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन देख लिया, आपके मेंटल स्टेट ऐसे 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 चलता है, तो इसको थोड़ा सा ऐसे ऐसे बैलेंस वे में लेके आना है ताकि आप वहाँ पे अच्छे से परफॉर्म कर पाओ। तो ये कुछ चीज़ था जो मेरे साइड से मुझे जो लग रहा था, मैंने जो फेस किया है, फिर स्टूडेंट के साइड से जो भी फीडबैक्स आते हैं उनके बेसिस पे जो मुझे लगा मैंने आपके साथ शेयर किया। I hope ये जो ट्रिक्स है, ये जो मिस्टेक्स मैंने बोला जो स्टूडेंट्स करते हैं, ये आपको नहीं करना है। I hope definitely आपको समझ में आया होगा, पसंद भी आया होगा। अगर पसंद आए तो डेफिनेटली फटाफट लाइक कर दो वीडियो को। आपके जो भी दोस्त हैं जो exam देने जा रहे हैं या फिर जो प्रिपेयर कर रहे हैं exam के लिए, उनके साथ डेफिनेटली शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब भी करो एंड ऐसे वीडियोज़ के लिए। एंड <clears throat> दूसरा, जो भी स्टूडेंट्स exam देने जा रहे हो, डेफिनेटली कूप कीप, मतलब काम कूल जितना रहोगे, मेडिटेट करो उतना अच्छा है। जो चीज़ मैंने आपको पॉइंट बताया उसको थोड़ा सा अप्लाई करने की कोशिश करो, आपके exam डेफिनेटली क्लियर होगा। All the best for your exam. Thank you so much.